कैंसर का इलाज हुआ अब पेनलेस और ऐसा संभव हुआ साइबर नाइस S7 से देश की पहली साइबर नाइस S7 मेरट के मवाला रोड इस्थित वारेंटेस कैंसर हॉस्पिटल में मरीजों की सुविधा के लिए इस्थापित की गई है अमरत सरके जमीठा रोड इस्थित दवा फैक्टरी में गुरुवार की रात को आग लग गई फैक्टरी में हुई आग जमे की घटना में एक किशोर और एक महिला समेट चार कर्मियों की मौके पर ही मौत हो गई फैक्टरी के मालिक ने तुरंत इसकी सूचना फायर ब्रिगेट को दी वहीं फैक्टरी में आग लगते ही हरकम मच गया फैक्टरी में मौजूद कर्मचारियों को जहां से रास्ता मिला वहां से बाहर निकल गए फायर ब्रिगेट की आधा दरजन गाड़ियों की मदद से देरात आग पर काबू पाया गया इसके बाद आग में फसकर मौत का शिकार हो चुके किशोर कुलविंदर सिंग, रानी, सुकजीत सिंग तथा गुर्भेज सिंग के शब बाहर निकाले गया ब्रतोकों के परिजनों ने फैक्टरी मालिक पर लापरवाही के आरोप लगाते हुए दवा फैक्टरी के सामने धर्णा शिरू कर दिया आग लगने का कारण शॉर्ट सर्किट बताया जा रहा है जब आग लगी तब फैक्टरी के अंदर काफी कर्मचारी काम कर रहे थे आग लगते ही सभी बाहर की तरफ भागे हाथसे में मारे गए लोगों के परिजोनों ने फैक्टरी के मालिक पर लापरवाही बरतने का आरोप लगाया है देखिए इस खबर में फिल हाल इतना ही आप देखते रहे फॉस्ट बाई डॉट टीवे कर दो